नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील शर्मा आपका raksham tech में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करेंगे DMSS app के अंदर motion detection को कैसे ऑन किया जाता है। तो सबसे पहले आपने अपनी डिवाइस को सिलेक्ट करना है। उसे ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का फोल्डर आपके सामने आएगा। यहाँ पे मल्टी चैनल आपको दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपने टैप करना है। फ्रेंड्स जैसे ही आप इस पर टैप करोगे तो एक नेक्स्ट फोल्डर जो है यहाँ पर ओपन होगा। यहाँ पे आपकी जो डिवाइस है उसके नाम के साथ में आप देख सकते हैं यहाँ पे इसे आपने इनेबल करना है। इनेबल करने के बाद आपने यहाँ से motion detection को सिलेक्ट करना है। जैसे ही आप motion detection पे टैप करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट फोल्डर ओपन होगा। तो यहाँ से आप जो है cctv कैमरास, जिस भी cctv camera पे आप motion detection को इनेबल करना चाहते हैं उस cctv camera को आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप चाहो तो सभी के सभी cctv कैमरास को भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, उससे कोई परेशानी नहीं है। जैसे मुझे cctv camera जो है दो नंबर पे मुझे motion detection को इनेबल करना है तो उसे मैंने यहाँ से सिलेक्ट कर लिया है। फ्रेंड्स उसके बाद में जो है आपने इस सेटिंग को सेव करना है। यहाँ से आप टाइमिंग भी सेट कर सकते हैं कि आपको जो motion detection है वो दो घंटे के लिए चाहिए या फिर ट्वेंटी फोर आवर्स चाहिए, तो वो चीज़ भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। इस सेटिंग को आपने इनेबल कर देना है। फ्रेंड्स इनेबल करने के बाद उस cctv camera पे motion detection जो है इनेबल हो जाएगा। अब कुछ भी जैसे ही कोई एक्टिविटी होती है उस cctv camera के आगे तो आपके पास एक मैसेज आ जाएगा। फ्रेंड्स जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं यहाँ पर अब मैसेज आने स्टार्ट हो गए हैं। जैसे ही कुछ एक्टिविटी होती है वैसे ही मैसेज आने स्टार्ट हो जाते हैं कि आपके cctv camera पर जो है आ, कुछ अलर्ट आया है, आप उसे चेक कर सकते हैं। फ्रेंड्स बहुत ही इजी है और अगर आप इसे वापस डिसेबल करना चाहते हैं, इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं, तो इन that condition आपको फिर से डिवाइस पे अपने जाना है। डिवाइस पे जाने के बाद आपने उसे डिसेबल कर देना है, जैसा कि वीडियो में दिखाया गया है। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना और हमारे चैनल raksham tech को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इस वीडियो से रिलेटेड या फिर cctv camera से रिलेटेड किसी भी तरह की कोई भी परेशानी अगर आपके पास है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट कीजिए। Definitely we will reply to you as soon as possible. Please आप हमारे चैनल raksham tech पर विजिट कीजिए, वहां पर आपको cctv camera से रिलेटेड काफ़ी सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलेंगे जो कि आपकी काफ़ी हेल्प करेंगे। फ्रेंड्स हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.